और अब देखिए एक ऐसा लाइफ विडियो जिसमें एक पंखा क्लास्रूम में छात्रा के उपर आ गिरता है। यहाँ सक्क्यों हुआ कैसे हुआ देखे इस रेपोर्ट में। क्लास में छात्रा और छात्राएं सिर जुका कर अपनी कॉपी में लिख रहे थे। टीचर ब्लैक बोर्ट पर लिखते वे बढ़ा रही थी। इसी बीच सामने की डेस्क पर बेठी छात्रा के ठीक सामने गिरा फंखा। पंखे का एक ब्लेट छात्रा की सिर पर लगा। पंखा गिरते ही छात्रा के मुँ से चीख निकली। टीचर ने फोरण छात्रा की तरफ देखा, घटना को समस्ते ही खायल छात्रा का हाथ पकड़ा, हाथसे से पूरी क्लास में भगदर बच गड़े यह हाथसा हुआ दमा निवम दीव के एक सरकारी स्कूल में, जिसकी सीस्टीवी तस्वीरे क्लास रूम में लगे कैमरे में गयत हो गए एक बार फिर स्लो मोशन में देखिए, किस तरह से क्लास रूम में बढ़ाई के वक्त यह हाथसा हुआ स्कूल में यहाथसा नहुआ होता अगर कबार के पंखे को क्लासरूम में उर्ते खद्रे की तरह ना लटकाया जाता आप खुद देखे, चट से टबके पंखी की हाल थे, कबार बन चुके पंखों के इस धेर में से एक की मरम्मत कर क्लासरूम में छात्रों के सिर पर लटका दिया गया था गरिमत रही कि पंखा सीधे छात्रा पर नहीं किरा यह छात्रा के सिर पर छूकर टेबल से टकराया और फिर फर्श पर जा किरा स्कूल में फर्स्ट एट बॉक्स था लिहाजा छात्रा की फॉरण ही मरहम बट्टी कर दी गा रहत की बात ये रही कि शाक्रा को ज़्यादा चोट नहीं लगी इस से टीचर्स और बाकी स्टाफ की भी जान में जाना है